Welcome back to our channel दोस्तों। तो एक और हम बेल्ट्रॉन के प्रीवियस ईयर का ऑफिशियल जो पेपर हुआ था उसका हम आज विश्लेषण करने वाले हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग को पता है कि ये बेल्ट्रॉन का री रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया थी वो समाप्त हो गया है, पंद्रह तारीख तक इसका डेट था, तो वो आज तक आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप जो है एक से लेकर के टोटल इसमें साठ क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये ऑफिशियल बेल्ट्रॉन का पेपर जो हुआ था अठारह बारह दो हज़ार उन्नीस का, उसका ये ऑफिशियल पेपर है। तो बिना देर किए हम इसको देखते हैं कि कौन-कौन से किस प्रकार का क्वेश्चन जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पूछा गया था। तो एक नंबर क्वेश्चन में दोस्तों कहा जा रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 में डैश अंतिम क्रिया को दोहराने के लिए शॉर्टकट कुंजी है। तो ये एफ फोर की सहायता जो फंक्शन की होता है एफ फोर, उसकी सहायता से आप जो है वो है ना अंतिम क्रिया को दोहरा सकते हैं। शॉर्टकट जो है उसका वो एफ फोर है। इसी प्रकार दो नंबर क्वेश्चन है कि डेटा नेटवर्किंग के संबंध में नियमों और कन्वेंशन का एक औपचारिक सेट जो यह नियंत्रित करता है कि कंप्यूटर किस तरह से एक नेटवर्क है ना माध्यम पर सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, तो डैश के रूप में जाना जाता है, यानी उसको किस नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर तीन नंबर हो गया प्रोटोकॉल। इसी तरह से तीसरा क्वेश्चन जो है वो निम्नलिखित में से कौन कंप्यूटर सिस्टम के संबंध में भाषा अनुवादक का एक मान्य प्रकार नहीं है, तो वो डिबगर जो है वो भाषा का जो है वो अनुवाद का एक मान्य प्रकार नहीं है। इसी प्रकार चार नंबर का जो हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एम एस एक्सेल में सेल की सामग्री कंटेंट को संपादित है ना करने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है, तो वो एफ टू का जो है वो हम यूज करते हैं, फंक्शन की एफ टू। इसी प्रकार पांच नंबर क्वेश्चन का रहा है रूलर बार डिफॉल्ट रूप से प्रदर्शित होता है और डैश के नीचे दिखाई देता है, तो वो टूल बार हो जाएगा। वर्कशीट या वर्कबुक की सुरक्षा के लिए रिव्यू टैब पर जाएं और फिर प्रोटेक्ट शीट पर क्लिक करें या चेंज ग्रुप में प्रोटेक्ट वर्कबुक पर क्लिक करें, तो वो सत्य है। ये हमारा जो है वो जब आप इसको प्रैक्टिकल कीजिएगा तो वो सही आ जाएगा। इसके बाद सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जी you I dash के बीच एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है, तो वो प्रयोगकर्ता यानी यूजर और हार्डवेयर के बीच में ये काम करता है। इसी प्रकार आठ नंबर में क्वेश्चन में कह रहा है कि एक्सेल में स्तंभों यानी कॉलम को डैश के रूप में लेबल किया जाता है, तो वो ए बी सी जो है वो इसके रूप में जो है वो हमारा कॉलम का नाम जो देखिएगा वो ए बी सी करके रहता है।
नौ नंबर में क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि while dragging the text the mouse pointer changes to a box with a small dash arrow over it including you are dragging text. हाँ तो ये ड्रैगिंग टेक्स्ट के बारे में पूछा रहा है, पूछा जा रहा है कि जब हम इसको माउस और पॉइंटर से चेंज करेंगे कोई भी सेलेक्टेड बॉक्स को, तो वो स्मॉल जो है ना ग्रे एरो होता है वो ड्रैगिंग टेक्स्ट में जो है वो है ना इंडिकेटिंग जो है वो इंडिकेट कर जाता है। इसी प्रकार दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एमएस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की संरचना को डैश में दिखाया जाता है, तो उसको हम आउटलाइन व्यू में है ना इसको देखते हैं। ग्यारह में कह रहा है कि एमएस वर्ड 2016 में विंडो को विभाजित करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, तो वो alt plus control plus S जो है इसके सहायता से हम इसको विभाजित कर सकते हैं एमएस वर्ड को विंडो में। बारह नंबर में कह रहा है डैश लिंक दिए गए दस्तावेजों या पृष्ठों का एक संग्रह है जो लाखों कंप्यूटरों पर संग्रहित स्टोर होता है और पूरे इंटर है ना नेट पर फैला हुआ है, तो वो डब्ल्यू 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 जो होता है वो इसका वर्ल्ड वाइड वेब का फुल फॉर्म होता है डब्ल्यू डब्ल्यू का। इसी के सहायता से है वो जो भी कंप्यूटर है वो एक दूसरे जो है ना संग्रहित है, स्टोर होता है और पूरे इंटरनेट का जाल जो है वो फैला हुआ है। तेरह नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि केवल डैश केवल तब होता है जब हम डेटाबेस फील्ड को एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के रूप में लेटर में मर्ज करते हैं, तो वो मेल मर्ज के जो होता है उसमें किया जाता है। चौदह नंबर में कह रहा है किसी वर्कशीट पर लगे बॉर्डर की को आप कैसे हटा सकते हैं, तो उन सभी सेलों का चयन करें जिसे आप बॉर्डर है ना निकालना चाहते हैं, फिर बॉर्डर मेनू में सूची में नो बॉर्डर पर क्लिक करेंगे तो वो जो भी बॉर्डर रहेगा वो हमारा हट जाता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कहा रहा है कि एमएस वर्ड के शीर्ष पर स्थित बार को डैश बार कहा जाता है, तो उसको टाइटल बार कहा जाता है। सोलह नंबर में कह रहा है कि एमएस एक्सेल में किस प्रकार का डेटा का उपयोग नहीं किया जा सकता है, तो वो फंक्शन की का जो है उपयोग एक्सेल में नहीं होता है। सत्रह में कह रहा है कि चार्ट विशेष रूप से स्टॉक और शेयरों को संबंधित डेटा मानों के अवलोकन प्लांटिंग के लिए बनाया गया है, तो वो स्टॉक होता है। अठारह नंबर में कह रहा है कि एमएस एक्सेल 2016 में होम मेनू के तहत एक प्रविष्टियों की एक श्रृंखला को क्रमबद्ध यानी सॉर्ट कर सकते हैं। कस्टम सॉर्ट के अलावा सॉर्ट और फिल्टर विकल्प के अंतर्गत कितने प्रकार के सॉर्ट जो है वो उपलब्ध होता है, तो वो जो है वो दो प्रकार का जो है वो उपलब्ध होता है। इसी तरह उन्नीस नंबर में कह रहा है कि इनमें से कौन सा इंटरनेट हाँ कनेक्शन वायरलेस कनेक्शन नहीं है, तो वो लीज लाइन जो होता है वो है ना, लीज लाइन जो होता है वो वायरलेस कनेक्शन नहीं होता इंटरनेट का।
20 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि टेक्स्ट की ड्रैग एवं ड्रॉप विधि आपको अपने माउस का उपयोग करके चयनित टेक्स्ट को स्थानांतरित करने की अनुमति देती है, तो वो एडिटिंग का उपयोग करके हम कर सकते हैं। 21 नंबर में है वर्कपैड फाइलों का फाइल एक्सटेंशन डैश होता है, तो वो आर टी एफ होता है। दोस्तों बता दूं कि इसमें टोटल आपको 60 क्वेश्चन देखने वाले हैं, तो आप जरूर अंत तक देखें ताकि आपको आने वाली परीक्षाओं में है ना इसका सहायता मिल सके और आपको हेल्प मिल सके। तो 22 नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि किसी एम एस एक्सेल 2016 वर्कशीट के आप चाहते हैं कि कोई प्रयोगकर्ता ड्रॉप डाउन सूची के केवल हाँ या नहीं में इनपुट डालने में सक्षम हो, तो आप इसके लिए किस फंक्शन का उपयोग करेंगे, तो वो होता है डेटा वैलिडेशन। इस प्रकार से एम एस तेईस नंबर में कह रहा है कि M S power point dash का एक उदाहरण है, तो वो प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर होता है एम एस पावर पॉइंट। चौबीस नंबर में कह रहा है कि टास्क बार में एक प्रोग्राम को शामिल किया जाता है, यदि आप टास्क बार से प्रयोग शुरू करना चाहते हैं तो आपके इसके आइकन पर है ना डैश करने की आवश्यकता है, तो वो सिंगल क्लिक करेंगे तब ये प्रोग्राम शुरू हो जाता है। पच्चीस नंबर में कह रहा है कि कौन सा भाषा प्रोसेसर उच्च स्तर पर लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा में प्रोग्राम पंक्ति दर पंक्ति लाइन बाय है ना लाइन रूपांतरित करता है, तो वो दुभाषिया यानी इंटरप्रेसर होता है, प्रेटर। छब्बीस नंबर में कह रहा है डैश इंडेंट पर पैराग्राफ की पहली लाइन को इंडेंट है ना इंडेंट करता है, तो वो पहली पंक्ति फर्स्ट लाइन जो होता है वो इंडेंट करता है पैराग्राफ पे। सत्ताईस नंबर में कहा जा रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 वर्कशीट में आप वेबसाइट पर एक हाइपरलिंक जोड़ना चाहते हैं, तो आप कौन सा है ना मेनू आपको हाइपरलिंक जोड़ने का विकल्प देगा, तो वो जब हम इंसर्ट मेनू में जाएंगे तो वो हाइपरलिंक का जो ऑप्शन जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद 28 नंबर में कह रहा है कि डैश में फाइलों का समूह का एक अन्य फोल्डर होता है, तो वो फोल्डर फाइल में जब जाएंगे तो वो है ना एक से ज़्यादा फाइलों का समूह का एक फोल्डर होता है। उनतीस नंबर में कहा जा रहा है कि अंतिम घटक को कट या कॉपी किए गए उन्हें वर्क के है ना क्लिक बोर्ड में रखा जाता है, तो वो चयनित सिलेक्टेड जो होता है उसको। तीस नंबर में आपको एम एस वर्ड 2016 डॉक्यूमेंट में एक उदाहरण यानी साइट साइटेशन शामिल करने की आवश्यकता है, तो आपको यह विकल्प कहाँ मिलेगा, तो वो रेफरेंस मेन्यू में हमको ये मिल जाएगा। इकतीस नंबर में कहा जा रहा है कि एम एस एक्सेल 2016 में सेल ए टू से सूत्र जब हम is equal to B two plus C two है, इस सूत्र को सेल सी टू में कॉपी करने पर सूत्र डैश बन जाएगा, तो वो हमारा C two plus D three जो है वो बन जाएगा। इन एम एस वर्ड 2000 है ना two thousand sixteen ribbon is divided into that section, तो वो थ्री सेक्शन में जो है वो बट गया है। एम एस एक्सेल 2016 का रिबन जो है डिवाइस वो तीन भाग में बट गया है।
तैंतीस नंबर में कह रहा है कि एम एस वर्ड में पेज नंबर को हेडर या फुटर में डैश द्वारा शामिल किया जा सकता है, तो वो मार्जिन के सहायता से हम इसको शामिल कर सकते हैं। चौंतीस में कह रहा है कि डैश को रैम में संग्रहित किया जाता है, तो बायस बी आई ओ एस के है ना, बायस को हम रैम है ना रोम में संग्रहित किया जा सकता है। पैंतीस में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक आउटपुट डिवाइस है, तो वो हमारा वीडियो, वीडियो जो है वो आउटपुट डिवाइस है, बाकी सब जॉयस्टिक, माउस, सीपीयू सब जो है वो इनपुट डिवाइस है। थर्टी सिक्स में कहा जा रहा है कि एम एस एक्सेल दो हज़ार सोलह की वर्क है ना वर्कशीट में बुक की कई प्रविष्टियाँ हैं, यह बुक होना चाहिए या ऐसे सभी उदाहरणों को ढूँढने और बदलने के लिए आप किस कमांड का उपयोग करेंगे, तो कंट्रोल प्लस एच का हम उपयोग करेंगे। थर्टी सेवन में कह रहा है कि एम एस वर्ड 2016 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, कंट्रोल प्लस एफ टू है ना, प्रिंट प्रीव्यू अगर करना है तो वो हमारा कंट्रोल प्लस एफ टू के सहायता से। थर्टी एट में कह रहा है कि आपके पास एम एस एक्सेल 2016 में कई वर्कबुक खुली है, यानी control plus W R control plus F four दबाने पर क्या अंतर है, तो ये कोई भी फर्क नहीं है, ये दोनों सेम काम करेगा, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू और control plus F four function button है ना। इसी तरह से थर्टी नाइन में कह रहा है कि एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में स्लाइड शो के दौरान कमांड कंट्रोल प्लस पी का उपयोग करने से क्या होता है, तो स्लाइड शो के दौरान पेन टूल के साथ जो है वो एनोटेट करना ये ओपन हो जाएगा। चालीस नंबर में कह रहा है कि लीना को एम एस एक्सेल वर्कशीट में एक से चालीस तक की संख्या दर्ज करनी है। अपना काम जल्दी और आसानी से पूरा करने के लिए उसे एम एस एक्सेल की किस विशेषता का उपयोग जो है वो करना चाहिए, तो हम इसको ऑटो फिल करके सेलेक्ट करके ऑटो फिल करेंगे तो वो हमारा ऑटोमेटिक जो है वो एक से लेकर चालीस तक संख्या दर्ज हो जाएगी। इकतालीस नंबर में कह रहा है कि एक डेटाबेस है जिसमें नाम और पता रिकॉर्ड होता है, जिसमें एक मेलिंग सूची M S Word mail merge में प्राप्त की जा सकती है, तो ये डेटा सोर्स के माध्यम से हम इसको प्राप्त कर सकते हैं। 42 में कह रहा है कि एम एस एक्सेल आपको डैश कंटेंट की बाईं ओर केंद्र दाईं ओर संरक्षित करने और जस्टिफाई करने में सक्षम बनाता है, तो ये सेल को हम है ना बाईं से दाईं ओर संरेखित करने और जस्टिफाई करके हम उसको बना सकते हैं। तैंतालीस नंबर में कह रहा है कि एम एस एक्सेल में निम्नलिखित में कौन सा मान्य फंक्शन नहीं है, तो मैक्स का होता है, सम मिन है ना, मिनिमम मैक्सिमम, सम का भी होता है, ए भी जी के जो है वो नहीं होता। 44 में स्लाइड सॉर्टर व्यू में सभी स्लाइड्स डैश में शामिल होता है, तो ये थंबनेल में जो है वो शामिल होता है। पैंतालीस नंबर में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ग के डिवाइस को माइक्रो कंप्यूटर में शामिल नहीं किया गया है, तो ये सुपर कंप्यूटर जो है उसको माइक्रो कंप्यूटर में शामिल नहीं किया गया है। स्लाइड क्षेत्र को डैश क्षेत्र कहा जाता है, तो ये इसको वर्क क्षेत्र है ना, वर्ग वर्क क्षेत्र कहा जाता है। किसको? स्लाइड क्षेत्र को वर्क क्षेत्र कहा जाता है। 47 में कह रहा है कि आप एम एस एक्सेल 2016 में अपनी वर्कशीट में एक पृष्ठभूमि यानी बैकग्राउंड चित्र जोड़ना चाहते हैं तो आपको इसका विकल्प कहाँ मिलेगा? तो पेज लेआउट मेन्यू में जब जाएंगे तो वो हमारा विकल्प जो है वो बैकग्राउंड का देखने को मिल जाएगा। 48 में कह रहा है जी यू आई का विस्तारित रूप क्या है, यानी पूरा नाम क्या है? तो ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है जी यू आई का फुल फॉर्म। इसके बाद 49 में कह रहा है कि आप किसी वर्कशीट की पंक्ति या कॉलम का आकार बदल नहीं सकते हैं, तो ये गलत है, हम इसको बदल सकते हैं। 50 में कह रहा है कि एक कार्यात्मक कंप्यूटर सिस्टम बनाने के लिए हार्डवेयर के सभी हिस्सों को इकट्ठा करने के बाद कार्य शुरू करने के लिए आपको किस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने की आवश्यकता होती है? तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम को जो है वो इंस्टॉल करने की आवश्यकता होती है। इक्यावन में कह रहा है कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति को डैश में मापा जाता है, तो ये उसको हम सीपीएस में मापते हैं, यानी डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर की गति को है ना किसमें मापा जाता है? सीपीएस में। बावन नंबर में कह रहा है कि एक्सेल भूले हुए पासवर्ड को पुनः प्राप्त करने का कोई तरीका प्रदान नहीं करता है, तो ये सत्य है। तिरपन में कह रहा है कि डैश एक बत्तीस बिट संख्यात्मक पता है जिसका उपयोग इंटरनेट पर कंप्यूटर दर्शाने के लिए किया जाता है, तो ये हमारा आईपी एड्रेस जो होता है वो होता है। चौवन नंबर में कह रहा है किस कमांड के अंतर्गत आपको स्मार्ट आर्ट कमांड मिलेगा, तो ये है ना इलस्ट्रेशन में जाके ये हमारा मिल जाएगा। पचपन नंबर में कह रहा है कि डैश एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो प्रयोगकर्ता यूजर्स में वर्ल्ड वाइड वेब तक पहुंचने को निगेटिव करने की है ना नेविगेट करने की अनुमति देता है, तो वो ब्राउजर होता है। इसके बाद छप्पन नंबर में कह रहा है कि एम एस पावर पॉइंट दो हज़ार सोलह में तस्वीर शामिल करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, तो वो हमारा alt plus N plus P जब करेंगे तो वो उसमें हम तस्वीर जो है वो इंसर्ट कर पाएंगे। संतावन नंबर में कह रहा है कि एम एस वर्ड 2016 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, तो कंट्रोल प्लस डब्लू है ना। अंठावन में कह रहा है कि एम एस वर्ड 2016 में आप शब्दों की एक सीमा रेंज को रेखांकित करना चाहते हैं लेकिन शब्दों के बीच में जगह नहीं है, तो इसके लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, तो ये हमारा control plus shift plus W हो जाएगा। उनसठ नंबर में कह रहा है संपूर्ण पंक्ति रो को हाईलाइट करने के लिए हम डैश का उपयोग करते हैं और आवश्यक या दिए गए मानदंडों है ना मापदंडों के आधार पर एक सूत्र दर्ज करते हैं, तो वो सतर्क स्वरूप यानी कंडीशनल फॉर्मेटिंग जो होता है उसके थ्रू हम इसको कर सकते हैं। साठ नंबर यानी लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कीबोर्ड में डैश शामिल नहीं होता है, माउस यानी कीबोर्ड अलग होता है और माउस जो है वो अलग होता है। न्यूमेरिकल की होता ही है, कंट्रोल की होता है, फंक्शन की होता है, लेकिन माउस जो है कीबोर्ड में नहीं होता है।
तो इस तरह से दोस्तों हमने एक से लेकर के टोटल साठ क्वेश्चन का जो है विश्लेषण किए हैं। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प मिल सके आगामी जो बेल्ट्रॉन का एग्जाम होने वाला है उसमें। तो फिर इसी तरह मिलते हैं एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।